नमस्कार दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप अपने keyboard में अपना photo laga sakte hain. जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने keyboard में अपना photo लगाना चाहते हैं तो इस video में अंत तक बने रहें। इस video में हम आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाले हैं जिसकी सहायता से आप बिना किसी अन्य एप्लीकेशन की सहायता के ही अपने keyboard में अपना photo laga sakte hain. इसके लिए सबसे पहले चलिए हम आपको अपना keyboard दिखा देते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे keyboard का रंग कुछ इस प्रकार सा है। ये हमारा सिंपल सा है। अगर इसमें आपको photo लगाना है तो आप कैसे लगा सकते हैं, इसके लिए सिंपली आपको बैक होना है। बैक होने के बाद आपको ऊपर यहाँ सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ ऊपर सर्च कर देना है। सर्च बार में आपको सिंपली keybord keybord जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। सबसे पहले आपको कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड ऊपर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ से देख सकते हैं करंट keyboard आपका जी बोर्ड है, तो आप जी बोर्ड नीचे जी बोर्ड पर क्लिक करेंगे। जैसे आप जी बोर्ड पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। सबसे पहले तो आपको यहाँ अपना photo लगाना है। इसके लिए आपको यहाँ थीम का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस थीम वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। थीम वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। अगर आप यहाँ से कलर्स चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कलर्स चेंज कर सकते हैं। लैंडस्केप्स अगर आप कोई photo लगाना चाहते हैं तो यहाँ से इसे डाउनलोड कर यहाँ से भी लगा सकते हैं। तो हमें अपना photo लगाना है, इसके लिए ऊपर आपको एक प्लस वाला आइकॉन दिखाई दे रहा होगा, उस प्लस वाले आइकॉन पर आपको क्लिक करना है। प्लस वाले आइकॉन पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। मान लीजिए मुझे अगर ये photo लगाना है तो इस photo पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है कि आप photo का कौन सा भाग लगाना चाहते हैं। तो हम जैसे अगर ये photo लगाना चाहते हैं तो यहाँ से इसके बाद नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आप इस photo का ब्राइटनेस इस प्रकार से बढ़ा सकते हैं ऊपर से। उसके बाद यहाँ से डन करेंगे। डन करने के बाद आपको यहाँ से की बॉर्डर्स चाहिए आपको या नहीं चाहिए, तो अगर आपको चाहिए तो इस पर क्लिक करेंगे, अगर नहीं चाहिए तो ऑन या ऑफ भी कर सकते हैं। यहाँ उसके बाद अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो आपका keyboard में अपना photo लगा पाएंगे। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं कि keyboard में photo लगा है या नहीं लगा है। इसके लिए व्हाट्सएप में हम आपको दिखाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे यहाँ keyboard में photo बहुत ही आसानी से लग चुका है। इस प्रकार आप भी अपना photo keyboard में बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। अगर video अच्छा लगे तो video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।